नमस्कार, मैं Gangeshwar Srivastava, film studio setting allied मजदूर यूनियन का जनरल सेक्रेटरी व फेडरेशन का ट्रेजरर। आप सभी को बताते हुए खुशी हो रहा है कि जो कर्जत के पास दादा साहब फाल्के गृह निर्माण संस्था से हम भारत सरकार व राज्य सरकार के सहयोग से हमारे फिल्म इंडस्ट्री के मेंबरों के लिए लगभग दो सौ तिरपन एकड़ ज़मीन पे जो पचास हज़ार घर बनने का लक्ष्य सरकार ने बनाया हुआ है, उसे हम जल्द ही पूजा पूरा करेंगे और हम उसकी ओपनिंग हो चुकी है। और आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग फेडरेशन में जा कर के उसके फॉर्म भरना चालू कर दें और हमारी एक कोशिश रहेगी कि हम अपने मजदूरों को ज़्यादा से ज़्यादा घर दिलाएं। इस वीडियो के बाद आपको एक एसएमएस हमारे मेंबरों हमारे ऑफिस से जाएगा, जिसमें जो भी डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं फॉर्म भरने के लिए वो आपको उस एसएमएस द्वारा चला जाएगा। जिन मेंबरों को फेडरेशन के ऑफिस का एड्रेस नहीं पता है उन्हें मैं बता देना चाहता हूँ कि अंधेरी वेस्ट में लक्ष्मी स्टेट के सामने कार्तिक कम्प्लेक्स 113 और 114 नंबर में है। बाकी का वैसे भी हम लोग एसएमएस में फेडरेशन का एड्रेस रहेगा, आप लोग वहां जा करके अपने फॉर्म जल्द से जल्द भरने की कोशिश करें। और रही फिल्म स्टूडियो सेटिंग मजदूर यूनियन की ऑफिस की बात, तो वो बंद है। हमें पता है कि हमारे मेंबरों को काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है। जैसे हमारे मेंबर डेली वेजेस हैं, उनके कुछ पेमेंट्स आके रुके हुए हैं, वो हम मेंबरों को अभी तक नहीं दे पाए हैं। उनके बेनिफिट रुके हुए हैं, उनके वेलफेयर, उनके पेमेंट, उनके काफ़ी प्रॉब्लम्स जो कि ऑफिस से सॉल्व होते थे वो नहीं, वो रुके हुए हैं। उसे भी हम लोग जल्द ही उसका निवारण करने की कोशिश कर रहे हैं और हमें विश्वास है जल्द ही वो आपका ऑफिस जरूर खुलेगा। हम फेडरेशन के पदाधिकारी, अलाइड मजदूर यूनियन के पदाधिकारी व फिल्म इंडस्ट्री के जो भी नॉलेजेबल लोग हैं, जो इंडस्ट्री के एडवाइज़र हैं, सीनियर लोग हैं, उनके साथ मिल करके हम सरकार व पुलिस प्रशासन से जल्द ही एक टीम हम मिल करके आपके ऊपर होने वाले अत्याचार के बारे में बताएंगे। और हमें विश्वास है सरकार पे, न्यायपालिका पे, प्रशासन पे कि हमें ज़रूर न्याय मिलेगा। आपके जो भी अभी कार्य रुके हुए हैं, जब तक आपके अपने अपने ऑफिस नहीं खुल सक खुल रहे हैं, तब तक आप फेडरेशन में जाइए। फेडरेशन हम सबकी मदर बॉडी है, जो भी आपके प्रॉब्लम्स हो फेडरेशन में सॉल्व होएगा। लगभग 40 साल से आपने जिस तरीके से अपनी यूनियन पे भरोसा बनाया हुआ है, उसी तरीके से आप अपनी यूनियन पे भरोसा बनाए रखिए और हम आपस में भले हम चार हिस्सों में बटे रहेंगे, लेकिन अगर कोई बाहरी हमारी यूनियन को तोड़ने की कोशिश करेगा तो हमें एकजुट होकर उसका जवाब देना पड़ेगा। सालों साल, हर साल लगभग दो चार पाँच साल बाद लोगों ने हमारी यूनियन तोड़ने की कोशिश किया है। हम सब ने मिलकर के उसको, उसका जवाब दिया है और आज हमारी यूनियन एक मजबूत संस्था है, उसे लोग तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। जिस दिन हमारी, हमें विश्वास है कि आप टूटने नहीं देंगे, लेकिन लोगों का ध्येय यही है कि ये यूनियन टूट जाए, कि जो मेंबरों को पेमेंट पूरा मिल रहा है वो ना मिले, आधा मिले, समय पे ना मिले, जिस तरीके से हो रहा है, उसे हमें विश्वास है कि आप लोग टूटने नहीं देंगे और आप एकजुट रहेंगे। हमें पता है कि कुछ लोग इसका काफ़ी फायदा लेने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे सेट पे इन दिनों सेट पे कार्य करते हुए कुछ हमारे मजदूर का देहांत हो गया, उन्हें आज तक कोई भी मुआवजा नहीं दिया गया, काफ़ी एक्सीडेंट हो गए, काफ़ी लोगों का पेमेंट बाकी है जो समय पे नहीं मिल रहा है, समय से ज़्यादा काम कराया जा रहा है और जो पेमेंट हमारा तय है उससे भी कम दिया जा रहा है, उसे हम जरूर रोकने की कोशिश करेंगे। सरकार इसमें हमारा साथ देगी और हमें कानून पे व्यवस्था है, हम उनसे ऐसे लोगों पे कानूनी लड़ाई लड़ करके अपनी जो हक है वो हम लेंगे। जो कुछ लोग हमारे यूनियन को अपनी यूनियन बना, बता, बता करके बाहरी लोग हमारे यूनियन को कब्जा करने चाहते हैं, वो अपने दिमाग से निकाल दें कि हमारी यूनियन में कब्जा करेंगे। हमारे मजदूर उनको जवाब देने के लिए सक्षम है। बाहरी लोगों को भीड़ भीड़ करके हमारे मजदूरों को कोई डरा नहीं सकता, कोई झुका नहीं कर सक-, सकता। हम, हमें विश्वास, हमें यहाँ के भारत सरकार, राज्य सरकार और पुलिस प्रशासन और न्यायपालिका पे विश्वास है कि कोई भी बाहरी हमको जबरदस्ती हमारी यूनियन को तोड़ नहीं सकता, ना ही कोई कब्जा कर सकता है। और जो लोग भी यूनियन के बारे में या मेरे बारे में या मेरे पदाधिकारियों के बारे में गलत बयानबाजी कर रहे हैं, वो ध्यान रखें, उनको हम एक एक चीजों का हम प्रूफ रख रहे हैं, वो क्या गलतियां कर रहे हैं, हमारे खिलाफ क्या गलत बयानी बयानी कर रहे हैं, या यूनियन के खिलाफ क्या यूनियन, पहले भी लोगों ने यूनियन के डुप्लीकेट कार्ड बनाए थे, काफी लोग मेंबरों का पेमेंट खा गए थे, जिसको हमने बोरीवली कोर्ट से उनके ऊपर एफआईआर कराया था, वो एफआईआर उनके ऊपर दर्ज, वही डुप्लीकेट पैन कार्ड लेकर के वो बैंकों में, अ, फिर से अकाउंट खोले, फिर से वो घपलेबाजी करने की कोशिश कर रहे हैं। हम छोड़ेंगे नहीं। जो लोगों ने भी गलत बयानबाजी किया है, गलत पोस्टरबाजी किया है, जो भी गलत कमेंट्स किए हैं, उनके खिलाफ हम कानूनी कार्रवाई जरूर करेंगे और हम किसी को भी नहीं छोड़ेंगे, कोई कितना बड़ा भी रहे, हमारे, हमारे खिलाफ, हमारे लोगों के खिलाफ जो भी गलत बयानबाजी किया है, हम किसी को छोड़ेंगे नहीं। हमने पत्र द्वारा सरकार को और संबंधित अधिकारियों को हमें दे दिया है कि कुछ लोग हमें जान से मार सकते हैं या हमें धमकियां बार बार दे रहे हैं, ऐसे लोगों पर हम कानून कानूनी कार्रवाई जरूर करेंगे। जो कुछ लोग बाहरी आपके ऊपर जबरदस्ती लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी कभी भी ख्वाहिश पूरा नहीं होगी। हमें पता है कि उसके लिए हम नहीं, हमारे मेंबर ही उनको जवाब देंगे और आपका लीडर आपके ही बीच का रहेगा और आप ही का रहेगा, जिसे आप चुनेंगे वही लीडर रहेगा। आज मैं हूं, कल कोई और रहेगा, लेकिन हमारा ही मेंबर रहेगा, हमारी यूनियन का ही मेंबर रहेगा, जो वैलिड मेंबर रहेगा। फिर से हम एक बार आप लोगों को अनुरोध कर रहे हैं कि आप लोग फेडरेशन में जाइए, अपने घर के फॉर्म जल्द से जल्द भरने की कोशिश करें और आपके प्रॉब्लम्स जो भी हैं फेडरेशन में लिखित दीजिए और आपके साथ फेडरेशन और अलाइड मजदूर यूनियन के सभी पदाधिकारी साथ खड़े हैं और जो भी आपके हक मारने की कोशिश कर रहा है उनके साथ हम कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, अलाइड मजदूर यूनियन जिंदाबाद।